तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पासवर्ड कैसे भूल जाने के बाद रीसेट किया जा सकता है without any software and tools. तो जैसे कि हम दिखा रहे हैं, यहाँ पे एक विंडोज़ 11 में हम लॉगिन करने का कोशिश करने जा रहे हैं, तो पासवर्ड दे रहा हूँ और पासवर्ड नहीं ले रहा है। तो मान लीजिए मैं पासवर्ड भूल गया हूँ, तो इस एक्सेसिबिलिटी जो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये एक्सेसिबिलिटी बटन के द्वारा आप पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, चलिए शुरू करते हैं। पहले तो आपको विंडोज़ को रिस्टार्ट करना होगा शिफ्ट दबा के। यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, शिफ्ट Left Shift दबा के आपको रिस्टार्ट बटन में क्लिक करना है। तो रिस्टार्ट बटन में क्लिक करते ही विंडोज़ रिस्टार्ट होगा और Troubleshoots Mode में घुस जाएगा। तो जैसे कि हम देख रहे हैं विंडोज़ बूट कर रहा है और यहाँ पे जाके Troubleshoots Mode में घुस गया। तो यहाँ पे Troubleshoot में आपको क्लिक करना है, उसके बाद एडवांस ऑप्शन में क्लिक करना है, Command Prompt में क्लिक करना है। Command Prompt में क्लिक करते ही Command Prompt open हो जाएगा। अभी क्या करना है, आपको विंडोज़ का डायरेक्टरी कौन सी ड्राइव में है वो सर्च करना है। तो सी कोलोन में हम चले जाते हैं। सी कोलोन में जाने के बाद dir command के द्वारा यहाँ पे क्या क्या फाइल फोल्डर है वो देखेंगे। तो यहाँ पे कोई फाइल फोल्डर नहीं शो कर रहा है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे फिर हम डी डी कोलोन में जाएँगे और dir command के द्वारा फाइल फोल्डर चेक करेंगे विंडोज़ का फोल्डर है कि नहीं। जैसे कि यहाँ पे शो हो रहा है विंडोज़ का फोल्डर है। यहाँ पे डी कोलोन में विंडोज़ है, ये Troubleshoots Mode है। ज़्यादातर नॉर्मली विंडोज़ सी कोलोन में रहता है, तो यहाँ पे डी कोलोन दिखा रहा है Troubleshoots Mode में ये ड्राइव चेंज हो सकता है। तो अभी क्या करना है, विंडोज़ डायरेक्टरी में घुस जाना है, चेंज डायरेक्टरी कमांड देके सी डी विंडोज़, उसके बाद विंडोज़ में जाके System32 फोल्डर में घुसना है। तो फिर से C D space System32, उसके बाद एंटर। तो System32 में घुस गया। उसके बाद आपको दो चीज़ों को रीनेम करना है। तो रीनेम का कमांड है ren स्पेस, यहाँ पे जो लिख मैं रहा हूँ वो अच्छी तरह ध्यान में रखिएगा, utilman.exe space utilman1.exe।
तो एक्सेसिबिलिटी का जो बटन है वो utilman.exe नाम में सिस्टम में रहते हैं, तो उसको रीनेम करके utilman1 कर दिया। उसके बाद rename ren cmd.exe space देके utilman.exe। तो Command Prompt का जो सिस्टम एप्लीकेशन है उसको मैं रीनेम करके utilman1.exe में कन्वर्ट कर लिया। अब यहाँ से क्या करना है, आपको एग्जिट कर जाना है। तो एग्जिट कमांड दीजिए और एंटर मारिए। एंटर मारने के बाद आपको कंटिन्यू में क्लिक करना है। कंटिन्यू विंडोज़ 11 में क्लिक करते ही विंडोज़ 11 में बूट कर रहा है। अभी भी पासवर्ड रीसेट हुआ नहीं दोस्तों। पासवर्ड रीसेट करने का हम रास्ता बना रहे हैं। तो यहाँ पे विंडोज़ 11 में फिर से बूट किया, अभी भी पासवर्ड रीसेट हुआ नहीं। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। तो यहाँ पे क्या करना है, एक्सेसिबिलिटी आइकॉन में अभी आपको क्लिक करना है। एक्सेसिबिलिटी आइकॉन में क्लिक करते ही Command Prompt open हो जाएगा, जो कि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो Command Prompt open होते ही आपको एक कमांड डालना है, जो अच्छी तरह आप नोट कीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Control space user password numeric 2, ये देने के बाद आपको इंटर दबाना है। इंटर दबाते ही एक नया तरह का विंडो आप सामने खुल जाएगा, जहां पे आपको आपका यूज़र अकाउंट शो कर रहा होगा। वो सिलेक्ट कीजिए, जिस अकाउंट में आपको पासवर्ड रीसेट करना है वो सिलेक्ट कीजिए और पासवर्ड रीसेट कर लीजिए। यहाँ पे हम नया पासवर्ड डाल सकते हैं या कोई पासवर्ड अगर नहीं रखना चाहते तो ब्लैंक छोड़ सकते हैं। मेरे यहाँ पे मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। अभी आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ से एग्जिट कर जाना है, तो एग्जिट कमांड डालिए और यहाँ से निकल जाएगा। उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं बिना पासवर्ड दिए ही हम विंडोज़ में घुस जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स पासवर्ड तो रीसेट हो गया। अभी हमको क्या करना है, सिस्टम एप्लीकेशन में जो हम अदल बदल किए थे वो सबको ठीक करना है। तो इसके लिए हमको क्या करना है, फिर से वही प्रोसेस, शिफ्ट दबा के restart बटन में क्लिक करना है। शिफ्ट दबाइएगा, Left Shift दबा के restart बटन में क्लिक कीजिएगा। शिफ्ट तब तक छोड़ना नहीं है जब तक आपको Troubleshoot Mode में घुस ना जाए। तो जैसा कि देख रहे हैं Troubleshoot Mode में घुस रहा है।
विंडोज़ बूट कर रहा है Troubleshoot Mode में। अभी आप शिफ्ट की छोड़ सकते हैं। यहाँ पे सेम प्रोसेस Troubleshoot Mode में क्लिक कीजिए, उसके बाद एडवांस ऑप्शन में क्लिक कीजिए, उसके बाद Command Prompt में क्लिक कीजिए, जैसे आप घुमाए थे उसको रिवर्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे डी कोलन में हम चले जाएंगे पहले जो विंडोज़ का ड्राइव है, उसके बाद C D Windows slash System32 एक बार में हम चले जाते हैं। उसके बाद क्या करना है, आपको रीनेम करके घुमा देना है पहले जैसा। तो यहाँ पे हम कमांड डालते हैं आर ई एन, उसके बाद utilman dot E X E to, utilman dot E X E space देके C M D dot E X E enter मारिए। उसके बाद R E N utilman one dot E X E space देके utilman dot E X E, ये सब कमांड हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। पहले जैसा घूम गया। अभी आप यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। एग्जिट करके विंडोज़ में घुस जाइए। आपका एक्सेसिबिलिटी जो बटन है वो पहले जैसा काम करने लगेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, कंटिन्यू विंडोज़ 11 में क्लिक किया, उसके बाद विंडोज़ 11 में घुस रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं विंडोज़ 11 में विदाउट पासवर्ड घुस गया। अभी एक्सेसिबिलिटी आइकॉन हमको कैसे काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है वो चेक करना है। तो यहाँ पे आ, मैं लॉग आउट करूँगा और Login Screen में एक्सेसिबिलिटी आइकॉन बटन को चेक करूँगा। तो यहाँ पे साइन आउट कर देता हूँ। उसके बाद मैं एक्सेसिबिलिटी बटन को क्लिक करके चेक करता हूँ पहले जैसा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो जैसे कि दिख रहा है पहले जैसा एक्सेसिबिलिटी बटन काम कर रहा है। तो पहले जैसा सब रिवर्ट हो गया। तो, तो दोस्तों वीडियो से आपका विंडोज़ का पासवर्ड रीसेट हुआ कि नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना, और इस वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you so much.